नमस्कार दोस्तो दोस्तो आजम बात करने वाले हैं बवसीर में कौन सा जोस्पी हैं? दोस्तो आएछ चानते हैं इस बारे में दोस्तो बवसीर एक बहुती दर्दिनीय समस्या हैं इस परेशानी से गर्षित लोगों के मलस्य और गूदे के चेतर में इस्तित रख्त वाहिकाव में सूजन होने लगती हैं साथी मरीज को मल त्यागने के बाद काफी जादा सूजन और दर्द का अनुभाव होता हैं वहीं मल त्यागने के दोरान काफी जोर देना पड़ता हैं बवसीर की परेशानियों को कम करने के लिए घरेलू उपायों के सासात बहतर डाइट की भी आवसकता होती हैं इससे आप अपनी समस्याओं को कंट्रोल कर सकते हैं अधिकतर हेल्थ एक्सपर्ट बवसीर के मरीजों को फाइबर युक्त डाइट लेने की सला देते हैं इसके साथ साथ आपको इस दोरान कुछ हेल्दी जोस भी अपने आहर में सामिल करना चाहिए ताकि बवसीर की परेशानी कम हो स दोस्तो आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे बवसीर के दोरान पीने से कुछ हेल्दी जोस के बारे में बताने जा रहे हैं बवसीर में कौन सा जोस पीना आपके लिए हेल्दी हो सकता हैं दोस्तो आईए जानते हैं बवसीर में कौन सा जोस पीएं नमबर एक मूली दोस्तो बावसीर मरीजों के लिए मूली करस फाइदे मन्द होता है अगर आपको बावसीर की परेशानी है तो सुभे और रात के समे मूली का जूस पीएं इसके लिए पहले एक चोताई कप मूली करस लें धीरे दीरे आप इसे आदा कप अपने आहर में सामिल करें इसके साथ सहद मिलाकर परभावित हिस्से पर भी लगा सकते हैं इससे बावसीर में होने वाली समस्याओं से आराम मिल सकता है नमबर दो करेले का जूस दोस्तों बावसीर की समस्याओं से रहत पाने के लिए करेले का जूस आपके लिए लावकारी हो सकता है इसके लिए करेले के प पेट एक महिने तक लगातार इस जूस का सेवन करने से बवसीर की समस्याओं से आराम मिलेगा नमबर तीन नीमबु करस दोस्तों नीमबु का जूस बवसीर की परेसानियों को नेचुरल तरीके से दूर करने में आपकी मदद कर सकता हैं यह रस रेक्ती वाहिकाओं की दिवा करने में आपकी मदद कर सकता हैं इसके लिए रोजाना एक गिलास पानी में नीमबु का रस खाली पेट लें इसके अलावा आप नीमबु के रस को परभावित हिस्से पर भी लगा सकते हैं इससे दर्द से काफी आराम मिलेगा दोस्तों इसके अलावा गरम पानी में दायक हो सकता हैं इसके अलावा आप नीमो के पत्तों को काड़ा भी पी सकते हैं नमबर चार एलोवेरा जूस दोस्तों बवसीर की समस्याओं से रात पाने के लिए एलोवेरा जूस आपके लिए पाइदेमद हैं एलोवेरा जूस में एंटी इंफलेमेटरी गुण पाया जा जेल को पानी में डाल कर अच्छी तरह से मिक्स कर लें रोजाना सुबह इस जूस का सेवन करने से काफी लाभ होगा इसके अलावा आप एलोवेरा जेल को अपने परभावी थिसे पर भी लगा सकते हैं दोस्तों इसे बवसीर के दर्द से आराम मिल सकता हैं वहीं रोजाना दो चम्मच एलोवेरा जूस पीने से बवसीर की पुनरा वर्ती को रोकने में मदत मिल सकती हैं नमबर पांच खीरे का जूस दोस्तों बवसीर की समस्याओं को कम करने के लिए खीरे से तयार जूस भी आपके लिए लाबकारी हो सकता हैं इस जूस को तयार करने के लिए एक मद्यम आकार के खीरे को काट कर एक गराइंडर में डालें अब इसमें कुछ पुदीने की पत्तिया और जीरा पावडर मिक्स कर लें अब मिक्सर गराइंडर की मदद से इसे पीछ लें इस जूस को पीने से बावसीर की परेशानी दूर हो सकती है दोस्तो अनार की जूस में फाइबर और आइरन भरपूर रूप से होता है जो बावसीर में होने वाली मल त्यागने की परेशानी को कम कर सकता है साथ ही इसे सरीर में आइरन की कमी को दूर किया जा सकता है दोस्तो बावसीर की समस्याओं को कम करने के लिए नेचूरल रूप से तैयार यह जूस आपके लिए फाइदेमंद हो सकता है हाला की ध्यान रखे की इने जूस का सेवन करने से पहले डोक्तर से सलाज जरूर लें दोस्तो अगर आपको हमारे यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और जादा से जादा सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें